Friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं St Xavier's College Ranchi information technology entrance examination syllabus की। यहाँ पर सिलेबस में सब कुछ जानेंगे, एग्जामिनेशन पैटर्न से लेकर यहाँ पर जो है टॉपिक कौन कौन से स्टडी करने हैं। और देखिए, आपको सबसे पहले बता दूँ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिएगा। काफ़ी कन्फ्यूजन में आप रहते हैं कि यहाँ पर क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, हम एलिजिबल है या नहीं। तो ये जो है डिस्कस मैंने ऑलरेडी कर लिया है, सर्च करके देख लीजिएगा, या यहाँ पर जो है आपके लिए ये जो है सेपरेट वीडियो मैं बना दूंगा। यहाँ पर जो है मैटर फॉर एंट्रेंस एग्जामिनेशन आप देख ले क्या क्या स्टडी करनी है। तो यहाँ पर जो है टॉपिक मेंशन है, टॉपिक आप नोट डाउन कर लेंगे जितने भी हैं। यहाँ पर नोट डाउन करने के बाद करेंगे क्या, यहाँ पर इन टॉपिक्स में जो है ऐसे स्टडी करनी है जिससे एमसीक्यू क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाए। आप सोच रहे होंगे एमसीक्यू क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं टॉपिक के, बिल्कुल बन सकते हैं। आप देखिए, अगर आइडिया नहीं, काफ़ी लोगों को होगा यहाँ पर, अच्छी बात है। जिनको आइडिया नहीं कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो इंटरनेट में सर्च करेंगे टॉपिक को और उसकी एमसीक्यू क्वेश्चन जो है सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। इंटरनेट में ऑलरेडी यहाँ पर अवेलेबल होंगे क्वेश्चन, वहाँ से काफ़ी आपको आइडिया मिल जाएगा। टॉपिक को अच्छे से रीड करनी है आपको, और यहाँ पर जो है टॉपिक क्यों नहीं रीड कर रहा, काफ़ी ज़्यादा टाइम चला जाएगा, आप ऑलरेडी यहाँ पर देख रहे हैं। फिर भी कुछ यहाँ पर बातें आप देख लीजिए। यहाँ पर जो है दूसरा आप देख रहे हैं टॉपिक इंग्लिश, यहाँ पर इंग्लिश भी पूछा जाता है, पीओ लेवल की रीजनिंग होती है, कंप्यूटर फंडामेंटल्स आपसे पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश भी आपको यहाँ पर प्रैक्टिस करनी होगी। इंग्लिश कैसे करना है वो मैं बता दूंगा। यहाँ पर पीओ लेवल की रीजनिंग जो है यह भी थर्टी मार्क्स की होती है, तो पीओ लेवल की जो है आप देख लीजिएगा कैसे रीजनिंग पूछे जा रहे हैं। रीजनिंग के लिए अरिहंत बुक बहुत अच्छी है। अरिहंत बुक अगर आप नहीं ले पा रहे हैं तो डिजिटल वर्जन अवेलेबल होता है काफ़ी, यहाँ पर आपको जो है कम पैसे में मिल जाएगा, वो आप ले सकते हैं सॉफ्ट कॉपी उसकी। यहाँ पर जो है कंप्यूटर फंडामेंटल्स जो है वो भी आपसे पूछे जाएंगे, तो कंप्यूटर में कहीं ना कहीं आपको ध्यान देना है। अब ये जो टॉपिक्स आप देख रहे हैं क्लास साइंस की है, पहले में पहले में जो है क्लास साइंस की टॉपिक्स है और जो है प्लस टू लेवल का जो है यहाँ पर रहने वाला है, तो उसे आपको स्टडी करनी होगी अच्छे से, जितनी भी आपको टॉपिक्स देखने को मिल रही है। प्रोबेबिलिटी यहाँ पर रहेगी, उस पर भी ध्यान दीजिएगा। अब आते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न पे। आपने अगर स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो ले लीजिए स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट ले लिया आप जो है यहाँ पर देख लेते हैं पैटर्न ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन की। तो जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनका जो है वेटेज यहाँ पर वन मार्क्स का होगा, यानी एक करेक्ट करा एक मार्क्स आपको मिल जाएगा। नो नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी हंड्रेड के हंड्रेड आपको करके आने हैं। याद रखिए, अगर आपने नाइन्टी नाइन भी करा तो लॉस में आप रह रहे। हंड्रेड के जितने भी क्वेश्चंस होंगे सबको अटेम्प्ट कीजिएगा, ना आए फिर भी अटेम्प्ट कर लीजिए, गलती से सही होगा तो फायदा होगा आपको, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। टोटल एमसीक्यू भी हंड्रेड होगा, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। साथ में यहाँ पर देखिए क्वेश्चन जो मैथमेटिक्स से होगा थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन होगा, एमसीक्यू पूछा जाएगा, टॉपिक्स मेंशन है ऊपर, आप देख लीजिएगा। इंग्लिश जो होगा उस इंग्लिश में ग्रामर पूछे जाएंगे, ग्रामर में जो है बहुत सारे टॉपिक्स है, इंग्लिश ग्रामर की कोई अच्छी बुक ले लीजिएगा। अगर नहीं आपकी दे, देखना बुक नहीं पढ़ना तो बिल्कुल यूट्यूब की हेल्प ले सकते हैं, डिजिटल सॉफ्ट कॉपी भी से अवेलेबल है, वो भी आप परचेज कर सकते हैं कम पैसे में। यहाँ पर जो है आपको रीजनिंग देखने को मिलेगा थर्टी मार्क्स की, अरिहंत बुक आप जो है ले सकते हैं, सारे टॉपिक यहाँ पर कवर होंगे अरिहंत में। तो ये जो है थर्टी मार्क्स वहाँ से भी पूछे जाएंगे। साथ में कंप्यूटर से आपके जो फंडामेंटल्स हैं उससे यहाँ पर जो है टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो कंप्यूटर में भी ध्यान देना, ऐसा नहीं कि आप जो है कंप्यूटर नहीं देख रहे हैं। ड्यूरेशन जो है दो घंटा का होगा यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन, यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स आपको दिया जाएगा, जो कि मोर देन इनफ है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर जो है तैयारी करिएगा, कंपटीशन ज़्यादा होता है इसमें, काफ़ी लोग एंट्रेंस एग्जामिनेशन देते हैं। और यहाँ पर जो है देखिए क्वेश्चन पेपर काफ़ी लोग पूछते हैं क्वेश्चन पेपर है या नहीं। क्वेश्चन पेपर नहीं पब्लिक डोमेन में, क्योंकि st Xavier's College Ranchi यहाँ पर क्वेश्चन पेपर रिसबमिट करा देती थी, इसलिए क्वेश्चन पेपर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अदर यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के क्वेश्चन पेपर आप देख सकते हैं, पर पैटर्न थोड़ा अलग होता है उनका, फिर भी कहीं ना कहीं हेल्प होगा, आइडिया मिल सकता है आपको। आइडिया लेना काफ़ी ज़रूरी है। क्यों आइडिया लेना ज़रूरी है? ताकि अंदाज़ा हो कि क्वेश्चन ऐसे भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। काफ़ी लोगों को पता नहीं होता, जाते हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चन देकर ब्लाइंड हो जाते हैं, अरे ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो ऐसा ना हो आपके लिए, इसलिए प्रैक्टिस कर लीजिएगा पहले। यहाँ पर जो है entrance date, entrance time, entrance day कुछ नहीं बताया गया, बाद में नोटिफाई करेंगे, जब भी बताया जाएगा आपको मेरे चैनल में अपडेट देखने को मिल जाएगा। होप आपको समझ में आ गया हो। कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है सॉफ्ट कॉपी जो मैं बात कर रहा था वो मेरे पास अवेलेबल है, आप कमेंट कर लीजिए। वहाँ पर जो है मैं नंबर दे दूंगा किसी का, उससे आप परचेज कर सकते हैं सॉफ्ट कॉपी, वो जो है काफ़ी कम दामों में आपको प्रोवाइड कर देंगे। होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.